hello dosto, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते प्यारे दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों मेरा नाम अकबर अली और आप देख रहे हैं Round to blogs। तो दोस्तों कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज की इस video में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कल जो है किस तरीके से Boulevard में जो है आग लग गई थी, उसके बारे में बताऊंगा। वीडियो भी आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरीके से आग लगी थी। अच्छी बात यह है कि जो है कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ, यानी किसी भी इंसान को चोट या फिर आग में कोई भी नुकसान वैसा नहीं हुआ है। हाँ, थोड़ी बहुत नुकसान हुई है बिल्डिंग की, जिसको जो है पुलिस ने जो है रोक दिया, किसी तरीके से बचाया। उसके अलावा मैं आप लोगों को Traffic rule से related जो है कुछ खास जानकारी दूंगा। उसके अलावा आपको बता देंगे कि जो है दोस्तों saudi arabia में जो है अभी कुछ जो है पाकिस्तानी, फिलीपीनी और बहुत सारे लोग पकड़े गए हैं, तो उसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि जो है saudi arabia के Riyadh में एक Boulevard बनाया गया है जो कि बहुत खूबसूरत बनाया गया है। उसमें जो है कल रात जो है आग लग गई थी। तो आपको यहाँ पे मैं वीडियो लगा दे रहा हूँ, आप देख लीजिए कि किस तरीके से आग लगी हुई थी। उसके बाद जो है आगे बात करते हैं। तो आप लोगों ने देखा किस तरीके से जो है आग लग गई थी। और उसके बाद में आप लोगों को बता दूं कि जो है saudi arabia में अभी Traffic rule से related जो है एक नया जो है नियम ऐड किया गया है कि अगर आप जो सिग्नल पे या कहीं पर भी अगर क्रॉस वॉक बना, बनाया गया है, क्रॉस वॉक होता है जिसपे जो है पैदल लोग जो पा, पार करते हैं, यानी उसको जेब्रा क्रॉसिंग भी बोलते हैं, तो जो अगर वो कहीं पर भी बनाया गया है, अगर आप वहां पर गाड़ी नहीं रोकते हैं तो आपको जो है 100 रियाल से 150 रियाल का फाइन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है नया update आया है। तो अगर आपका जो है कभी भी आप ऐसी जगह पे जाएं तो वहां पर देख लीजिए, अगर आप जो है Traffic में भी हैं, यानी अगर कहीं पर ये अगर बना हुआ है तो वहां पर आपको देखना होगा कि ये कहाँ पे है, वहां पे आपको देखकर तभी जो है गाड़ी को पार करना है, नहीं तो आपको 100 रियाल से 150 रियाल का मुखालफा आ जाएगा। अगर आप सिग्नल पे खड़े तो सिग्नल पे जो है इसके पीछे गाड़ी को खड़ी कीजिए, नहीं 100 रियाल से 150 रियाल का मुखालफा आपको आ जाएगा। आपको बता दें कि saudi arabia में जो है एक ट्रक के अंदर जो है काफी ज्यादा मात्रा में mansiyaf के केस में जो है पकड़े गए हैं, जो काफी ज्यादा ट्रक में भर करके जो पिल्स होती है, यानी जो गोलियां होती हैं, गोली के अंदर जो mansiyaf भर करके ले जाया जाता है, तो उसमें जो है पकड़े गए हैं। उसमें जो है दोस्तों आपको बता दें कि दूसरा आपको दो फिलीपीनी, पहली बार ऐसा हुआ है कि दो फिलीपीनी को भी पकड़ा गया है। दूसरा जो है इसी mansiyaf में जो है दो फिलीपीनी भी पकड़े गए हैं। साथ साथ आपको बताते चले कि जो है इसमें पांच पाकिस्तानी भी पकड़े गए हैं इसी mansiyaf के केस में। तो सब जो है इसमें जो mansiyaf का केस है इसमें बहुत बड़ा सजा इन लोग को जो है होता है। तो आप लोग जो है अगर सऊदी अरब में रहते हैं तो इन सब चीजों से जो है बच के रहिए, Traffic rule का जो है नियम पालन कीजिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा।